Uttarakhand में लगातार हो रही भर्तियों में भ्रष्टाचार को लेकर बीजेपी को घेरती हुई नजर आ रही है। पूर्व नेता प्रतिपक्ष प्रीतम सिंह ने बीजेपी पर हमला बोलते हुए कहा कि आज के समय में सबसे सॉफ्ट टारगेट राजनीतिक व्यक्ति है, इसलिए हम कह रहे हैं कि हाईकोर्ट के सिटिंग जज या रिटायर्ड जज से इन भर्तियों की सीबीआई जांच कराई जाए, जिससे दूध का दूध और पीने का पानी का पानी हो जाए। साथ ही उन्होंने कहा कि जिस एजेंसी से आयोग में भर्तियां हो रही हैं और धांधली का आरोप है, उस एजेंसी से मेडिकल के साथ साथ अन्य परीक्षाएं भी कराई जा रही हैं, तो उस पर कैसे विश्वास किया जाए।
सबसे सॉफ्ट टारगेट जो है इस लोकतंत्र में राजनीतिक व्यक्ति है, सबसे सॉफ्ट टारगेट। आपने कहा, इसीलिए तो हम कह रहे हैं कि हाई कोर्ट के या सुप्रीम कोर्ट के सिटिंग जजों की देखरेख में सीबीआई जांच करे, ताकि जो लोग इसमें संलिप्त हैं उनके खिलाफ कार्रवाई की जा सके। तब चाहे वो पॉलिटिकल लोग हों, चाहे ब्यूरोक्रेट हो, चाहे आयोग के लोग हों।